मुरली की तान बज़रही मुरली की तान उठ जागरे इनसान मिल जाएंगे भगवान तेरे द्वार पे पुकारता हो मुरली की तान बज़रही मुरली की तान बज़रही ओम शांती आज 13 अगस 2021 की साकार मधुर मुरली है आज शुक्रिया दिवस पर तह दिल से हम परम पिता परम शिक्षक का शुक्रिया करते हैं जिनोंने हमें जीवन जीने की कला सिखाई, रोहानी डिल सिखाई बाबा ऐसी डिल सिखाते हैं मन मनाभव की जिससे 21 जन्मों के लिए हरिस्ट प्रुस्ट बन चाते हैं, निरोगी बन चाते हैं ये डिल स्वेम निराकार परमात्मा प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा सिखाते हैं कि अपने को आत्मा समझ मुझ बाब को याद करो, अपने को देही अकेली आत्मा अनुभव करो. जब आप अपने को देही समझ एक बाबा को याद करते हैं, तो इसमें गुप्त मेहनत है. सत्गुरु की ये आज्या है कि आप देही अभिमानी बनो, तो देअभिमान दूर हो जाएगा, आत्मा पावन बन जाएगी. जैसे स्कूल में बच्चों को ड्रिल सिखाई जाती है, तो यहाँ गीता का भगवान स्वेम ड्रिल सिखाते हैं, कि इस ड्रिल का अभियास करने से आप कभी बिमार नहीं होंगे, 21 जनमों के लिए निरूगी बन चाएगे. स्वेम परमात्मा हम बच्चों को यह ड्रिल सिखाने के लिए कल्प में एक बार आते हैं, तो कितनी रूची से, प्रेम से एक बाबा को याद करना है, मित्र समंधियों को भी संदेश देना है, कि एक बाबा को याद करो. जब अपने को देही समझेंगे, आत्मा समझेंगे, तो देहे के समंधियादी सब स्वत्य भूल जाएंगे, क्योंकि वापिस घर जाना है, तो घर चलने के लिए इस पुरानी दुनिया को भूल जाना है. बाबा के सिवाएं कोई भी राजयोग नहीं सिखा सकता, वो ही सच्चे सच्चे योगेश्वर है. पहले भोगी थे, इसलिए रोगी बनते चले गए. अब बाबा कहते हैं, ज्यान से धन्वान बनो, योग से हेल्दी वेल्दी बनो, जितना बाबा को याद करते हैं, निरो बाबा को याद करें, तबी आत्मा पावन बनेगी, याद से आत्मा पावन बनती है, बाबा ही मूस्ट बिलावट है, सबसे प्यारा है, उससे प्यारा कोई और नहीं, सामने जब योग कराते हैं, ड्रिल टीचर बैठते हैं, कोई बड़े और छोटे, तो ये भी काइदा ह कि सामने बैठें, लेकिन हर एक स्वैम को चेक करें, कि हम किसकी याद में बैठे थे, सबसे प्यारा एक ही बाबा है, वो ही दुख हरता सुख करता है, उसकी याद में कोई और याद ना है, इतना याद का भ्यास करना है, कि विकरम वेनाश हो जाएं, अपने मित्र समंद्य को भी कहो कि गेता का भगवान कहते है, माम एकम याद करने से विकरम वेनाश होंगे, अपने को अकेली आत्मा समझ, शुब बाबा की याद से उन्ने आत्मा बंचाएंगे, तिवर पुर्शार्थी वो है, जिसके मन में सब के प्रति, कल्यान की वृति है, शुब चिंतक भ बने, लेकिन हमारी भाव और भावना कभी परिवर्तन ना हो, हर पर स्थिती में वृति स्रेश्ट रहे, शुब भाव रहे, तो उससे स्थिती अचल अडोल बन जाएगे, हमारी स्थिती पर किसी और का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ऐसे जो शुब चिंतक भृति में रहत समझाया, उन्हीं को कहते हैं, विश्व कल्यान कारे, बहुत सुन्दर स्लोगन में बाबा ने समझाया, संतुष्ट ता जीवन का श्रिंगार है, संतुष्ट रहो, संतुष्ट करो, आज चलते फिरते, विश्व कल्यान कारे स्टेश में रहेंगे, कोई कैसा भी है, हमारी वृति स्रेष्ट रहे कल्यान की रहे शुब चिंतक वृति रहे शुब चिंतक वृति से सबके प्रती एके भाव उत्पन हो कि सात्मा का कल्यान हो कल्यान हो कल्यान हो दिल से बाबा का शुक्रिया करते आज शुक्रिया दिवस पर सबको शुब भावनाओं की गिफ्ट अब सुनते हैं मुरली विस्तार से पालन करने में गुप्त मेहनत है सत्गुरु की शरीमत है मीठे बच्चे दे को भी भूल कर मुझे याद करो अपने को अकेली आत्मा समझो देही अभिमानी रहने का पुर्शाथ करो सबको यही पैगाम दो और शरीरी बनो दे सई दे के सब धर्मों को भूलो तो तुम पाव इस श्रीमत को पालन करने में बच्चो को गुप्त मेहनत करनी पढ़ती है तकदीरबान बच्चे ही यह गुप्त मेहनत कर सकते हैं ओम शान्ती बच्चे बैठे हैं अपने भाई और बैनों को ड्रिल सिखाने यह कौन से ड्रिल है इसमें बच्चों को कुछ कहना नहीं होता वे जो जिस्मानी डिलादी करते हैं उसमें तो कहना पड़ता है ये तो सुप्रीम टीचर है जो गीता का भगवान भी है जो बच्चों को बैठ योग की डिल सिखाते है ये डिल गुप्त है डिल सिखाई जाती इसलिए सिखाई जाती कि स्टूडेंट हेल्दी हो तुम बच्चे जानते हो इस मन मनाभव की डिल से 21 जन्मों के लिए रुस्ट पुस्ट रहेंगे कभी बिमार नहीं होंगे तो कितनी अच्छी रुहानी डिल है बाबा समझाते मन मनाभव इसमें कहने की भी दरकार नहीं सिर्फ समझाया जाता अपने को आत्मा समझो देही अभिमानी भव भव का अर्थ ही है तुम बाब को याद करू तो एवर हेल्दी बन जाएंगे कल्प पहले भी हम इस रुहानी डिल में एवर हेल्दी बने थे रुहानी जिल, रुहानी बाप, परमपिता परमात्मा शिव सिखाते हैं भगवान तो उनको ही कहा जाता, जिनकी पूजा भी होती है शिवाई नमा भी कहते हैं, ब्रह्मा देवताई नमा शिव परमात्मा नमा कहेंगे, ये जिल कोई मनुष्य नहीं सिखाते ऐसे ने कि तुमको ये डिल ब्रह्मा ने सिखाई है नई भले ब्रह्मा कुमार कुमारियां कहलाते हूँ प्रंतु चिठी पर भी लिखते हूँ शिव बाबा केरो ब्रह्मा वे तो गुप्थ हो गया लेकिन मर्शों को कैसे पता पड़े ब्रह्मा तो प्रजा पिता है तो सारी दुनिया उनके बच्चे है प्रजा पिता है ना डिल सिखाने वाला तो निराकार बाब है वो गुप्थ है गुप्थ होने के कारण मनिशों को समझने में डिफिकल्टी होती है ब्रह्मा को तो भगवान नी कहा जाता तो याता है तो उनको समझाना है ये नई दुनिया रचने वाला ब्रह्मा नहीं निराकार बाप है जो ब्रह्मा द्वारा रचना रचते हैं पारलोकिक परम पिता परमात्मा ब्रह्मा द्वारा रचते हैं गोया सुप्रीम सोल की रचना हुई तुम पत्र के उपर लिखते हो शुव बाबा केरो ब्रह्मा तो ये भी याद करने की युक्ति है शुव बाबा सिखाते ब्रह्मा द्वरा बस सिरफ कहते मन मनाभो और कोई तकलीफ नहीं दी जाती सिरफ कहा जाता कि तुम अपनी उनती चाहते हो और सच खंड का मालिक बनना चाहते हो तो सच खंड स्थाप याद करू, सचकंड स्थापन करने वाले सत्य बाप को याद करू, बेहत का बाप आकर बच्चों को कहते, मुझे याद करू, तो पापों से मुक्त हो जाएंगे, स्रीकृष्न को पतितपावन नहीं कहा जाता, सिवाई परमपिता परमात्मा के, और किसी को भी पतितपावन नहीं कहेंगे, God Father भी नहीं कहेंगे, सब उनको Father कहते हैं, फिर उनको सरव्यापी कैसे कह सकते, कहते हैं वो आते हैं लिबरेट करने के लिए, ये मनुष्य नहीं जानते, तो कल्प की आयू जल्दी उल्टी लिखती, अब बच्चों को ड्रिल करनी है, ज्यान तो मिला हुआ ह जब बैठते हो, तो अपने को देही समझ बाप को याद करो, ज्यान तो मिला हुआ है, जब बैठते हो, तो देही समझ बाप को याद करो, तो विकरम विनाश होंगे, टीचर सामने बैठता है, गद्धी पर तो शोबता है, काईदा है कि ड्रिल कराने के लिए टीचर जरू कोई बड़ा टीचर तो कोई छूटा टीचर होता अब तुम्हारा इम्तहां लेने की कोई दरकार नहीं क्योंकि तुम खुद जानते हूं हम कितना समय most beloved बाप को याद करते हैं हर एक स्वयम जानता है मैं बाबा को कितना याद करता हूं ब्रह्मा कोई most beloved नहीं Most beloved वो सदा पावन है, तुम बच्चे जानते हूँ, सबसे प्यारा कौन है, मनुष्य परमात्मा को याद करते हैं, ये दुख हरता सुख करता, उसको लिबरेटर भी कहते हैं, अर्था दुखों से मुक्त करने वाला, तो बच्चों को अपना पुर्शार्थ करना है, ड्रामा जानते हो, आग कैसे लगेगी, विनाश होने बिगर दुनिया पावन बन नहीं सकती, ये रुद्र ज्यान यग्ये, रुद्र और शिव कोई फरक नहीं, प्रंतु शिव नाम मुख्य है, बाकी तो अपनी अपनी भाशा में अरेक नाम रख दिये, असल नाम शिव है, शिव शिव जयनती मशूर है, बेहत बाप की शिव जयनती है, तो आते भी जरूर होंगे, शिव बाबा का नाम बाला है, ब्रह्मा द्वारा स्वरक की स्थापना कराने वाला, तो उस उच से उच बाप को याद करना पड़े, ब्रह्मा उच से उच नहीं, उच से उच, सब से उंच कौन है? उंच से उंच को याद करना है, वास्तों मी ब्रह्मा उंच से उंच बनते हैं, तुर नेचे भी उतरते हैं, तुम बीके भी नेचे थे, अब उंच बन रहे हो, एकदम उंच बाप के घर चले जाएंगे, तुम इस समय तरिकालदर्शी बन रहे हो, तुम निवास करती हैं, दुनिया में कोई और नहीं जो समझाए कि मूल वतन में आत्माई रहती हैं, विश्व और ब्रह्मांड अलग-अलग हैं, आत्माई रहती हैं निर्वान धाम में, जिसको शांती धाम कहा जाता, वो सबको प्यारा लगता है, उसका असली नाम निर्वान धा आत्मा का स्वरूप है शांत, एक शांती धाम, फिर है मुवी धाम और ये है टाकी धाम, एक शांती धाम, फिर सुक्ष्म लोग जहां सको मुवी धाम कहते हैं और ये है टाकी धाम, मुवी धाम में जास्ती रहने का नहीं है, शांती धाम में बहुतों को रहना होता, और कोई स्थान नहीं है आत्मा जब बाप को और घर को याद करती है तो उपर में याद करती है बीच के धाम को तो तुम्हारे सिवाए कोई भी नहीं जानते मनुश्यों को इतना ज्यान है नहीं सिर्फ कहते ब्रह्मा विश्नु शंकर सूक्षम वतन में रहते हैं बाकि उनकी शोतम मास कहा जाता ये तुम्हारा हीरे जैसा उत्तम बनने का जनम है शुद्र से ब्रामन बनना सबसे उत्तम है ब्रामन बनते हो तो दादे का वर्सा लेने के हकदार बनते हो बाप बच्चों को कहते बच्चे सदैव मन मनाभव बाप का मैसेज सब को देते रो बाब को कह आजाता मेसेंजर और कोई भी मेसेंजर अध्वा पैगंबर नहीं है वे तो आकर अपना धर्म स्थापन करते पैगंबर सिरफ एक है वो ही आके तुम्हें पवित्र बनने का पैगाम देते हैं पैगंबर केवल एक है जो पवित्र बनने का पैगाम देते हैं वो आते धर्म स् वो तो एकी सत्गुरु, सदकती देने वाला है, सच बुनने वाला, सचारास्ता बताने वाला एकी परम, पिता, परमात्मा, शिव है, तो बहुत गुप्त मेनद करनी है बच्चों को, अब तुम जानते हो हमें दे भूलकर एक बाबा को याद करना है, इस दे को भी भूलकर एक बाबा को याद करना है, शरी छूटा तो सारी दुनिया छूट जाती है, आत्मा अकेली बन जाती है, बाबा केते देही अभिमानी बनूँ, फिर कोई भी मित्र समंदी याद नी पड़ेंगे, हम आत्मा हैं, हम चले जाएंगे बाबा के पास, बाबा राय देते तुम मेरे पास कैसे आ सकते हो ये बाबा भी नामी ग्रामी है इन द्वारा बाप सब आत्माओं का गाइड बन मचरों सदरिश वापिस ले जाते ये यथार्थ ग्यान सरफ तुम बच्चों की बुद्धी में है तुमको पांडव सेना भी कहते पांडव प सब आत्माओं शरी चोड़ चली जाएंगी सत्युक में जब थोड़ी आत्माओं है तो एक राज्य है अभी अनेक है फिर जरूर एक होगा ये सारा ज्यान बुद्धी में सिम्रण करना है बच्चों को परदशनी पे समझाना है जब न्यू देली थी तो नया भारत था एक जो पहले आते हैं वो ही 84 जनम लेते हैं ये बिलकुल सहच समझने की बाते हैं अब तुम बच्चों की बुद्धी में है नाटक पूरा होता है सब एक्टर्स आ गए 84 जनम पूरे के फिर घर चलना है क्योंकि बहुत थक गए ना 84 जनम पूरे हुए वापिस घर चलना है क्य परों को भी पैगाम दो कि दे सब धर्म छोड़ अपने क्वात्म समझ बाप को याद करो ये पैगाम सब को देना है दे सब धर्मों को छोड़ अपने क्वात्म समझ बाप को याद करो और शरीली बनो तो पावन बन जाएंगे क्योंकि वापिस घर चलना है मोत सामने यहां भी बच्चे बाबा के पास समुक रिफ्रेश होने आते हैं, बाबा समुक बच्चों को समझाते, बच्चे देविमान छोड़, माम एकम याद करो, पुरानी दुनिया खतम होनी है, तुम एक बाप को याद कर पवित्र बनेंगे, तो पवित्र दुनिया के मालिक बनें अगर मेनत भी करेंगे, तो फल भी नहीं मिलेगा, फिर सजा खानी पड़ेगी, बाबा के ते अपनी कमाई जमा करते रो, दूसरों को भी नेमंत्रन दो, बाप का रास्ता भी बताओ, तुम बच्चों को कल्यान करी बनना है, अपने मित्र समंधियों का भी कल्यान करना है, यहां तुम्हें देही अभी मानी बनना सिखाया जाता, महामंत्र देते हैं, यहां बाबा देही अभी मानी बनना सिखाते, महामंत्र देते, प्राचीन योग बाबा ने आके सिखाया, जिसके लिए गाया जाता, योग अगनी से पाप धग दो जाएंगे, कल्प पहले भी यही इशारा मिला था, बाप इशारा देते, अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो, रह भले घर गरस्त में, गाया हुआ है, शरन पड़ी में तेरे, ये भी होता है, जब कोई दुखी होते हैं, तो उंच ताकत वाले की जाकर शरन लेते, यहां तो प्रैक्टिकल में है, बाई बाप के कोई दे ना सके, बच्चे जानते, पुरानी दुनिया विनाश होनी है, तैयारी हो रही है, इस तरफ तुमारे स्थापना की त्यारी, उस तरफ विनाश की त्यारी, स्थापना हो गई तो विनाश भी जरूर होना है, जानतियों बाबा आया हुआ है, प्रेड़ना से अगर सब कुछ होता, तो शिवजयन्ती क्यों मनाई जाती? प्रेड़ना से करने वाले की तो शिवजयन्ती मनाने की दरकार नहीं. जयन्ती तो सब आत्माओं की होती, आत्मा ही सब जीव में आती. आत्मा और शरीट जब मिलते हैं, तो पार्ट बजाते हैं. आत्मा का स्वधर में शान्त, उसमें नौलिज धारण होती. आत्मा ही अच्छा बुरा संसकार ले जाती है. बाप तो स्वरक का रच्चेता है. वहां तो पवित्रता ही है. ऐ पवित्रता का नाम निशान नहीं. ये है विशे सागर. कितना क्लियर समझाय जाता, तो भी किस की बुद्धी में नहीं आता. प्रन्तु तुम किसी को दोश नहीं देते हो. ड्रामा के बंधन में सब बंधे हुए है. तुम समझते हो सीड़ी से उपर से नीचे उतरते आए. ड्रामा नसर हमें उतरना ही है. फिर बाबा केते अब चड़ने के लिए पुर्शाट करना है. प्रन्तु जिनकी तकदीर में नहीं वो ऐसा कहते है. जो ऐसा कहते हैं उससे समझ जाती कि इनकी तकदीर में नहीं. बाबा कहते दो चार वर्श चलते चलते भी गिर पड़ते हैं. महसूस भी करते हैं. हमसे बड़ी भूल हुई. बड़ी चोट खाई. ये भी आधा कल्प क की बीमारी है कम नहीं है आधा कल्प के रोगी है भोगी बनने से रोगी बन चाते हैं तो बाबा आकर पुर्शार्थ कराते स्री कृष्ण को योगेश्वर कहते हैं इस समय तुम सच्चे सच्चे योगी हो योगेश्वर तुम्हें योग सिखाते हैं तुम ज्यान ज्यानेश भी हो फिर बनेंगे राज राजेश्वर ज्यान से तुम धन्वान बनते हो योग से निरोगी एवर हेल्दी बनते हो आधा कल्प के लिए तुम्हारे सब दुख दूर हो जाते हैं इसके लिए कितना पुर्शाद करना चाहिए योग से निरोगी बनते हैं एवर हेल्दी बनत आधा कल्ब के लिए सारे दुख दूर हो जाते हैं, तो कितना पुर्शाद करना चाहिए, अच्छा, मीठे मीठे सिक्केलादे बच्चो प्रदी, मात पिता बाप ददद का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, रुखानी बाप की रुखानी बच्चो को नमस्थे, रुखानी के लिए सार, पावन बनने के लिए और शरीरी बनने का भ्यास करना है, सबको पैगाम देना है, एक बाप को याद करो, दे साइद सब कुछ भूल जाओ, योगेश्वर बाप से योग सीख कर, सच्चा-सच्चा योगी बनना है, ज्यान से धनवान, योग से निरोगी, एव एवर हेल्दी बनना है ग्यां से धनवान योग से मिरोगी एवर हेल्दी बनना है वरदान हैं कल्याण की वृती और शुब चिंतक भाव द्वारा विश्व कल्यान की वृति और शुब चिंतक भाव द्वारा विश्व कल्यान के निमित बनने वाले तीवर पुर्शार्थी भव तीवर पुर्शार्थी वह है जो सक्के प्रती कल्यान की वृति और शुब चिंतक भाव रखे बले कोई बारंबार गिराने की कोशिश करें मन को डगमग करे, विघन रूप बने, फिर भी आपका उसके प्रती सदाशुब चिंतक का अडोल भाव हो बात के कारण भाव ना बदले, हर परस्तिती में वृति और भाव या थार्थ हो तो आपके उपर उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा फिर कोई भी व्यर्थ बाते देखने में नहीं आएंगी, टाइम बच जाएगा यही है विश्व कल्यानकारी स्टेज, स्लोगन है संतुष्टता जीवन का श्रिंगार है, इसलिए संतुष्ट मनी बन, संतुष्ट रहो और सबको संतुष्ट करो आज हम अभ्यास करेंगे, मैं तिवर पुर्शार्थी आत्मा हूँ सबकी प्रती, कल्यान की वृति, शुब चिंतक वृति, निरंतर रखने वाले इस संसार रुपी खेल को ऐसे ही देखेंगे, जैसे सर्वशक्तिवान बाबा देखते हैं हर एक का पार्ट अपना है, हर एक का भाग्य अपना है पार्ट भिन भिन होते भी, मुझे सबके प्रती भाव और भावना अती स्रेश्ट रखनी है कल्यान की भावना सदा शुब चिन्तक बनकर सबके प्रती शुब भावना स्वैम को परम पिता के समुक अनुभव करें जैसे बाबा हर रुखु से प्यार करते हैं अनुभव करें मैं भी बाप सबान हूँ सबको शुब भावना शुब कामना की गिफ्ट देनी है सबका कल्यान सबका कल्यान शुक्रिया बाबा शुक्रिया शुक्रिया ओम शान्ति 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 अद्रिश है खूल चक्षू तो देखो आस्तित्व उनका मेहसूस होगा अद्रिश है खूल चक्षू तो देखो आस्तित्व उनका मेहसूस होगा मिलो उनको प्रमातन में मेहका लो मन की पेला थाम इस वेग को जगा लो वीवेग सारे जग का करण धार हो मुरली की तान बज रही हो मुरली की तान बज रही हो